स्वागत है आपका pihus kitchen में। आज हम बनाएँगे बढ़िया सी क्रीमी और मलाईदार लस्सी। तो चलिए शुरू करते हैं।
रेस्टोरेंट स्टाइल बढ़िया सी मलाईदार और क्रीमी टेक्सचर वाली लस्सी आसानी से हम घर पे बना सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्मूथ बनी है। इस लस्सी को बनाने के लिए जो हमने दही यूज़ किया था, वो एक टोन कर्ड है। यानी कि मैं यूज़ कर रही हूँ हल्दीराम का टोन कर्ड। ये बहुत ही क्रीमी टेक्सचर होता है इस दही का और बहुत ही स्मूथ लस्सी बन के तैयार होती है। आपके पास जो भी दही है, आप ले सकते हो, लेकिन दही हमें मीठा लेना है। तो यहाँ पर मैंने हल्दीराम का टोन कर्ड मीठा दही एक बोल में निकाल लिया है, जिसमें मैंने डाल दिया है चुटकी भर नमक और तीन टेबल स्पून जितनी पीसी हुई चीनी। चीनी की क्वांटिटी आप अपने चॉइस के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। विस्कर की मदद से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। लस्सी बनाते समय कभी भी हमें दही को मिक्सी के जार में नहीं पीसना है। तो इस दही को विस्कर की मदद से अच्छे से फेंटना है ताकि अच्छे से स्मूथ हो जाए। तो मैं इस तरह से घुमाते हुए इसको स्मूथ कर रही हूँ। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, दही और पीसी हुई चीनी अच्छे से मिक्स हो चुकी है और इसका टेक्सचर बहुत ही स्मूथ बन चुका है। अब इसमें मिला देंगे आइस क्यूब। अगर आप आइस क्यूब इसमें नहीं मिलाना चाहते, आप स्किप कर सकते हो। तो मैंने सात से आठ आइस क्यूब इसमें डाल दिए हैं। एक टेबलस्पून जितनी क्रीम हम इसमें डाल देंगे और इसे वापस अच्छे से फेंट लेंगे एक मिनट तक, ताकि बहुत ही बढ़िया अच्छे से स्मूथ बन जाए। तो क्रीम, दही और पीसी हुई चीनी अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप जितना नॉर्मल मिल्क। मिल्क हमें ना ज़्यादा गर्म लेना है और ना ही ज़्यादा चिल्ड। तो मैंने आधा कप मिल्क इसमें डाल दिया है, क्योंकि रेस्टोरेंट स्टाइल लस्सी जब बनती है ना, उसमें मिल्क ज़रूर डलता है। तो इसे वापस हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे ये मिक्स हो जाएगा तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही बढ़िया और स्मूथ बन चुका है। लस्सी ना ज़्यादा गाढ़ा होती है और ना ही ज़्यादा पतली। तो इसे हमें फ्रिज में रखना है दो घंटे के लिए, चाहे तो एक घंटे के लिए भी आप रख सकते हो। और बस एक घंटे के बाद फटाफट से इस लस्सी को सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बढ़िया से दो ग्लास ले लिए हैं और इस लस्सी को हम इस ग्लास में सर्व कर लेंगे। तो आपको इसका जैसे टेक्सचर चाहिए वैसा आप इसका रख सकते हो। तो एक ग्लास में मैंने लस्सी को डाल दिया है। इसे बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे क्योंकि इसके ऊपर हम क्रीम डालने वाले हैं। इस लस्सी को मैंने इस ग्लास के अंदर डाल दिया। अब इसके ऊपर हम डाल देते हैं बढ़िया सी क्रीम, जो हम केक के लिए यूज़ करते हैं ना, वही क्रीम मैं इसमें डाल रही हूँ। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप जो मलाई जमती है ना दूध के ऊपर, उस मलाई को जमा कर उसके अंदर एक टेबलस्पून जितनी पीसी हुई चीनी डालकर मिक्सी के जार में घुमा लीजिए और इसके ऊपर यूज़ कीजिए। वापस से इसके ऊपर हम डाल देंगे आइस क्यूब और गार्निश करेंगे बादाम और पिस्ता के साथ। चाहे तो आप केसर या फिर और भी ड्राई फ्रूट्स के साथ इसे गार्निश कर सकते हैं। तैयार है हमारी बढ़िया सी मलाईदार क्रीमी टेक्सचर वाली रेस्टोरेंट स्टाइल लस्सी।
तो आप इसे फटाफट से ठंडा ठंडा समर स्पेशल में सर्व कीजिए। और अगर आपके पास इस तरह के मिट्टी के ग्लास हो तो आप उसमें भी सर्व कर सकते हो, जैसे रेस्टोरेंट में मिलता है ना वैसे। इस ग्लास में पीने का लस्सी का मज़ा ही कुछ और है। तो बढ़िया से इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और वापस इसके ऊपर क्रीम डालकर इसे गार्निश करेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बहुत टेस्टी बनती है ये लस्सी, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं आपको मिलती हूँ फिर से एक नए और मज़ेदार से समर स्पेशल रेसिपी के साथ। थैंक्स।